पुरानी दुश्मनी के चलते एक आरूपी ने चाकु से एक व्यक्ति पर हमला कर उसकी हत्या करने का प्रयास किया है। पुलिस के अनुसार प्लॉट नंबर 1038 राम पेट हनुमान मंदिर के पास लिकर गंच निवासी सचिन इटनकर ने पुलिस को बताया कि आरूपी गोपाल पिसे ने गज 24 दिसंबर को उस पर चाकु से हमला किया। घटना के तीन आरूपी गोपाल पिसे ने मौका पाकर सचिन से विवात किया और हद्या के इरादे से सचिन पर चाकु से वार किया। जख्मी सचिन का सेवन स्टार अस्पिताल में उप्चार चुरू है। पुलिस ने हद्या की प्रयास का मामला दशकर गोपाल पिसे को गिरफतार क्या है। दिनांक 24 बारा दो हजार 23 ला रातरी 8 वाजून इस वास्ताचे दर्मेन ज़े जख्मी है। सचिन मारोत्राव इटन कर वह बेचाडिस रानार रामपेट यांचा आनी ज़ेजर रानारे आरोपी गोपाल मधुकर पीसे वह चावरेचाडिस। यांचा जागे जुने जागे चा वादा है। यांचा जख्मी हैंनी सचिन इटरकर यांचा आरोपी गोपाल पीसे यांचे नातेवेगाचे घर घेतलेले होते। तो त्या मोडे मागिल पात्वर्शा पूरू। तेचरुन तेनचे धुस्पूच सालोश्ते 2020 मामद सुद्धा तेनचे वाद वीवाद चाले रोटे। तेच अनुज आया चोवीच चा रात्री गोपाल पीसे यानी अचानक पने सचिन इटरन कर खोन वर बोलतास तरना रात्री जादर में यून चाकुने तेनना जिवे मारने जब्देशा ने चाती वर पोटा वर वार केले। तेना इमिजिवेट स्टेवन स्टार हॉस्पिटल मादे एडमिट करून तेनचे बयान नोंदून गुना दाखल करने ताले तीन से साथ प्रमाने तपास सद्या पीसा करूडे पोश्टे लकड़ वाजे इतिल करता है आरो पिला अटक करून पीसेर घेने ताले ले आए व क्यामरा परसन अखिलेज भारत वास के साथ अभिशेक पांसी की रिपूट